ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, kartik maas की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को लाभ पंचमी के नाम से जाना जाता है। भारतवर्ष में दीपावली के अंतिम पर्व के रूप में लाभ पंचमी का पर्व मनाया जाता है। कहते हैं, कोई व्यक्ति अगर किसी कारणवश दिवाली के दिन भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी का पूजन नहीं कर पाया हो तो ये दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी भगवान श्री गणेश का विधिवत पूजन करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। यह पंचमी सौभाग्य प्रदान करने वाली होती है, इसलिए इसे सौभाग्य पंचमी भी कहा जाता है। इस पंचमी के दिन जो भी कार्य किया जाता है उसमें लाभ प्राप्त होता है, इसीलिए इस पंचमी को लाभ पंचमी कहा जाता है। लाभ पंचमी के दिन भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी के साथ ही भगवान शिव माँ पार्वती का पूजन करना भी विशेष फलदायी होता है। इस दिन पूरे विधि विधान से सच्चे मन से भगवान शिव माँ पार्वती का पूजन करने से परिवार में सुख शांति आती है और जीवन के समस्त कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। साल 2021 में लाभ पंचमी का पर्व 9 नवंबर दिन मंगलवार को है। लाभ पंचमी पर पूजन करने का शुभ मुहूर्त 9 नवंबर की सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट से सुबह दस बजकर सोलह मिनट तक का है। लाभ पंचमी का पर्व लाभ यानी फायदे को दर्शाता है। इस प्रकार लोगों के जीवन में योग्यता और अच्छा भाग्य लाने के लिए इस दिन को पहचाना जाता है। गुजरात में लोग मानते हैं कि लाभ पंचमी पर पूजा करने से उनका भाग्य उदय होता है, साथ ही उन्हें धन और सुखी जीवन का आशीर्वाद भी सभी देवी देवताओं से प्राप्त होता है। लाभ पंचमी का दिन नया काम करने के लिए भी बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन किए गए सभी शुभ कार्यों में लाभ अवश्य ही होता है। इस दिन बही खातों का पूजन किया जाता है और नए बही खातों पर लिखने का कार्य भी इसी दिन से शुरू किया जाता है। मान्यता के अनुसार ऐसा करने से व्यापार में लाभ होता है, यानी कि बरकत होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको लाभ पंचमी के इस शुभ अवसर पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। धन की हानि होना बंद हो जाती है। घर में सुख समृद्धि और शांति का वास होता है। घर में खुशहाली आती है और धन का लाभ ही लाभ होता है। उपाय करने के लिए लाभ पंचमी के दिन सबसे पहले स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन लाल रंग के वस्त्र पहनकर माँ लक्ष्मी का पूजन करना अति शुभ रहता है।
अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। दोस्तों, आपके मंदिर में भगवान जी की जितनी भी प्रतिमा है उनको आप स्नान कराएं और स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। तस्वीर है तो साफ कपड़े से पोंछें। अब इसके बाद आप एक कटोरी में थोड़ी सी कुमकुम लें और इसमें शुद्ध जल मिलाएं। अगर गंगा जल है तो थोड़ा सा गंगा जल आप इस कुमकुम में मिला लें। अब आप भगवान जी के सामने एक दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। फिर सबसे पहले भगवान श्री गणेश को कुमकुम से तिलक करें, फिर माँ लक्ष्मी को, फिर भगवान शिव माँ पार्वती को भी कुमकुम से तिलक करें। अब आप आज के दिन भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। दोस्तों, हो सके तो सफेद रंग के मिष्ठान जैसे कि बर्फी, कलाकंद इत्यादि, या फिर आप खीर बनाकर भी उसका भगवान जी को भोग लगा सकते हैं। अगर मिष्ठान ना हो तो आप गुड़ या शक्कर का भोग लगाएं। आप एक साबुत बतासे का भी भोग लगा सकते हैं। दोस्तों, आज के दिन भगवान श्री गणेश को दूर्वा अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है, इसलिए हो सके तो 11 दूर्वा की गांठ लें और उन्हें लाल रंग के धागे से लपेटकर भगवान श्री गणेश को अर्पित करें। दोस्तों, अब आप भगवान जी को पुष्प और अक्षत अर्पित करें। अगर पुष्प ना हो तब भी आप भगवान जी को अक्षत अवश्य ही अर्पित करें। अक्षत यानी कि साबुत चावल। चावल का जो दाना साबुत होता है उसे अक्षत कहा जाता है। यह बहुत ही पवित्र माना जाता है। हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि पूजन के दौरान कोई भी सामग्री अगर कम पड़ जाए तो उसकी जगह पर अक्षत चढ़ा देना चाहिए। ऐसा करने से पूजन पूर्ण हो जाता है। लेकिन ध्यान रखें, अक्षत चढ़ाने से पहले अक्षत में आप थोड़ी सी पिसी हुई साफ हल्दी मिलाकर उसे पीले रंग का कर लें, तभी यह अक्षत आप भगवान श्री गणेश को चढ़ाएं। आपको भगवान श्री गणेश, माँ लक्ष्मी, भगवान शिव, माँ पार्वती को अक्षत यानी कि थोड़े थोड़े से कच्चे साबुत चावल के दाने चढ़ाने हैं। अब आप भगवान श्री गणेश के इस मंत्र का 11 बार जाप करें। मंत्र है ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः। आपको इस मंत्र का 11 बार जाप करना है। फिर आप माँ लक्ष्मी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। दोस्तों, अगर मंत्र का जाप करने में आपको कठिनाई महसूस हो तो आप भगवान श्री गणेश और माँ लक्ष्मी जी की चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। अब आप भगवान शिव जी के मंत्र ओम नमः शिवाय का भी 11 बार जाप करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का 11 बार जाप करें। दोस्तों, इस तरह पूजन करने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश, माँ लक्ष्मी जी, भगवान शिव, माँ पार्वती को प्रणाम करें और घर में सुख समृद्धि की प्रार्थना करें।
आपके धन को किसी की नजर लग गई है, यानी कि घर में धन आता तो है लेकिन टिकता नहीं है, या धन प्राप्ति के मार्ग में कठिनाई आ रही है, व्यापार में बरकत नहीं हो पा रही है, तो इन सभी समस्याओं को दूर करने की भगवान जी से प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात दोस्तों, आप व्यापार करते हैं और आपका बही खाता है तो आप वह बही खाता लें और उसे साफ कपड़े से पोंछ लें। फिर भगवान जी को अर्पित किया हुआ जो ये सिंदूर है, इस सिंदूर से आप अपने बही खाते पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और इस पर शुभ लाभ भी अवश्य ही लिखें। बही खाते के साथ ही आप अपने व्यापार स्थल पर अपने गल्ले में या कैश बॉक्स में जहां भी आप रुपए रखते हैं, उस जगह भी आपको इस सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर शुभ लाभ अवश्य ही लिखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार आज के दिन भगवान जी को अर्पित किए हुए सिंदूर से अपने बही खाते या फिर रुपए रखने के स्थान पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाने और शुभ लाभ लिखने से व्यापार में धन में बरकत होती है। भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी जी की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं और धन की हानि होना बंद हो जाती है। स्वास्तिक को शुभ लाभ का प्रतीक माना जाता है और लाभ पंचमी भी सौभाग्य में वृद्धि करने वाली होती है और आज के दिन इस तरह स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से सौभाग्य में वृद्धि होती है, दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाता है और किस्मत चमक जाती है। गणेश पुराण में स्वास्तिक को भगवान श्री गणेश का प्रतीक रूप बताया गया है। शास्त्रों में स्वास्तिक को माँ लक्ष्मी जी का भी रूप माना जाता है और आज के दिन भगवान जी को अर्पित किए गए इस सिंदूर से अपने बही खाते या गल्ले धन रखने के स्थान पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से व्यापार पर, धन पर भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहती है और पूरे साल भर व्यापार अच्छा चलता है, धन की हानि नहीं होती, पूरे साल भर धन में लाभ ही लाभ होता है। दोस्तों, व्यापार स्थल बही खाते के अलावा अपने घर पर भी स्वास्तिक का चिन्ह अवश्य ही बनाना चाहिए। घर पर आपके घर में जो लॉकर हो, तिजोरी हो, जहां आप अपना रुपया रखते हैं या जहां आपने अपने सोने चांदी की ज्वेलरी रख रखी है, उस स्थान पर भी आपको इस सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह अवश्य ही बनाना चाहिए। अगर आप घर पर किसी डिब्बे में रुपए रखते हैं तो उस डिब्बे के ढक्कन के अंदर भी, उस डिब्बे में अंदर भी आप स्वास्तिक का चिन्ह बना सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, आपको स्वास्तिक का चिन्ह ऐसे स्थान पर ही बनाना है जहां से वह छूटे ना। अगर स्वास्तिक धुंधला हो जाता है, हल्का पड़ जाता है, तो आप किसी भी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार के दिन उस स्वास्तिक के ऊपर से दूसरी बार सिंदूर से स्वास्तिक बना दें। लेकिन सिंदूर से स्वास्तिक बनाने से पहले वह सिंदूर माँ लक्ष्मी जी को अर्पित अवश्य ही करें।
स्वास्तिक बनाने के साथ ही आपको धन रखने के स्थान पर शुभ लाभ भी अवश्य ही लिखना है। दोस्तों, ऐसा करने से भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी की कृपा पूरे साल भर बनी रहती है और धन संबंधी समस्याएं पूरे साल भर नहीं आती। घर में धन की कमी नहीं होती और धन की हानि होना बंद हो जाती है। दोस्तों, इस सिंदूर से आप अपने मस्तक पर तिलक भी अवश्य ही करें। ऐसा करने से आपके सौभाग्य में भी वृद्धि होगी। जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में परेशानियां चल रही हैं, वह पति पत्नी में मनमुटाव चल रहा है, तो ऐसे में पत्नी को आज के दिन भगवान शिव माँ पार्वती को सिंदूर अर्पित करना चाहिए और फिर इस सिंदूर से अपनी मांग भरनी चाहिए। ऐसा करने से आपसी प्रेम बढ़ता है और सौभाग्य में वृद्धि होती है। भगवान शिव माँ पार्वती की कृपा से वैवाहिक जीवन सुखमय बनता है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.